हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला इडियम हम पढ़ेंगे। हम लोग 13 तक पढ़ चुके थे, 14 नंबर से स्टार्ट करना है। 14 डब्ल्यू का जो है दोस्तों राई फेस, इसका प्रोनाउंसिएशन भी हमें ध्यान होना चाहिए। W R Y that is wry, D R Y dry होता है, एफ आर वाई फ्राई होता है, तो डब्ल्यू आर वाई सिर्फ राई होता है। डब्ल्यू और आर मिल जाते हैं, डब्ल्यू को साइलेंट मान लीजिए आप। So what is a wry face? Wry face का मतलब है डिसअपॉइंटेड लुक। डिसअपॉइंटेड लुक का मीनिंग होता है उदास चेहरा, परेशान सा चेहरा, एंग्शियस सा चेहरा, उत्सुक, उदास, उदासीन टाइप का चेहरा, उसे कहा जाता है राई फेस। राई फेस का सिंपल सा मीनिंग करें दोस्तों कि आप बहुत दुखी हैं, उदास हैं, परेशान हैं, उसके उसे उसके लिए आता है दोस्तों wry face. He made a wry face when he was refused admission to the college of his choice. उसके चॉइस की, उसके कॉलेज जो चॉइस की थी, जब उसको वो चॉइस वाली कॉलेज नहीं मिली तो वो दुखी सा चेहरा उसने बनाया। इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, मेड अ राई फेस। ये देखिए, इडियम याद करना एक बात हो जाती है, इडियम का यूज कैसे सेंटेंस में लेना। जैसे कहीं पे भी राइटिंग ऑन द वॉल हमने पढ़ा था तो हमने उससे पहले रीड को पढ़ा था, ठीक वैसा ही राई फेस से पहले मेड अ राई फेस का आएगा, क्योंकि देखिए राई फेस तो है वो इडियम है, इडियम जरूरी नहीं एज अ वर्ब के रूप में काम आए हमारे, तो उनको कोई ना कोई वर्ब चाहिएगा चाहिएगा। So he made a wry face when he was refused admission. जब उसको एडमिशन नहीं मिला, रिफ्यूज कर दिया गया, दुखी हो गया वो। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं ही श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आपकी प्यारी किताब बिल्कुल आपके सामने, objective general English by SP Bakshi. SP Bakshi दोस्तों धमाल मचा रही है हर जगह, हर बुक स्टोर पे, हर चैनल पे आप उसको ढूंढेंगे तो आपको मिलता है। और ये बहुत बहुत ही बेहतरीन किताब है फॉर श्योर, मैं आपको कह सकता हूं। चलिए मैं इसको लिए आगे बढ़ता हूं दोस्तों। आज की मिठाई दोस्तों, आज की मिठाई क्या आपने खाई? हॉपलाइट्स, ये वर्ड बहुत ही कम लोगों ने सुना होगा। इमेजिन करिए एक ऐसा सोल्जर है बहुत ही पुराने जमाने का, आमतौर पे ग्रीक, ग्रीस के अंदर ग्रीक सोल्जर है। ऐसा एक सोल्जर है जो बहुत ही ज्यादा हैवी कपड़े पहने हुए है, वो फुट सोल्जर है, यानी घोड़े पे नहीं है, बिल्कुल सामने से लड़ने वाला, पैरों पे लड़ने वाला, हाथ में एक तरफ भाला, एक तरफ शील्ड है उसके हाथ में, उसको कहते हैं हैवी आर्म्ड इन्फेंट्री सोल्जर, यानी जिसके बहुत भारी भारी इन्फेंट्री है, बहुत भारी भारी कपड़े पहने हुए हैं, बहुत भारी भारी उसके पास लदा हुआ है वो शस्त्रों से, उस सोल्जर को ऐसा कहा जाता है। एक नाउन है दोस्तों, हॉपलाइट कहा जाता है उसे। तो नए वर्ड सीख रहे हैं दोस्तों, कभी ये आपके सामने आ जाए अब आपको ध्यान रहेगा। और मैं तो एक ही बात कहता हूं दोस्तों, सेंटेंस में इसका प्रयोग करें, कमेंट बॉक्स में टाइप करें।
चलिए आगे बढ़ना है दोस्तों हमें, तो आगे बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर में क्या कहा गया है? विन हैंड्स डाउन, यानी बहुत ही आसानी से जीत हासिल करना। कोई बार, कई बार ऐसा होता है चीजें बहुत आसान हो जाती है, आपकी सफलता आपको बहुत आराम से, बहुत ही इजीली मिल जाती है, उसे कहते हैं win hands down. Australia won hands down in Davis Cup final. Davis Cup final में तो ऑस्ट्रेलिया बहुत ही आराम से जीत गया, बहुत ही इजीली जीत गया, उसे कहते हैं विन हैंड्स डाउन। तो याद रखना पड़ेगा दोस्तों, हैंड्स डाउन मतलब हाथ ही ऊपर ऊंचा नहीं करना पड़ा और जीत गए, ऐसे याद कर सकते हैं विन हैंड्स डाउन। भाई हाथ नीचे ही था, हाथ ऊपर भी लेना ना पड़ा जीतने के लिए, यानी आसानी से जीत गए। कैसे भी करके याद करिए। सोलह नंबर दोस्तों, विद इन एन एस ऑफ, यानी कि क्लोज टू समथिंग, बहुत ही नजदीक होना। With in an ace of का मतलब है बहुत ही ज्यादा नजदीक होना, क्लोज होना। हम जीत के बहुत नजदीक थे, ऐसा कुछ बोलते हैं हम लोग, या कोई चीज के बहुत करीब होना, उसको हम कहते हैं क्लोज टू समथिंग के लिए आता है within an ace of. When our team was within an ace of victory, देखो मैंने भी यही कहा था विक्ट्री। दोस्तों विक्ट्री एक शब्द है और इसके लिए आपके पास इससे जस्ट पहले एक वर्ड आया था विन। विक्ट्री यानी जीत, विन यानी जीत। मुझे एक और वर्ड चाहिए जो टी से शुरू होता है और जिसका मतलब भी जीत है। देखिए एक वर्ड यहां पे पढ़ा था आज हमने विन, और एक वर्ड हमने यहां पढ़ा विक्ट्री। वी और डब्ल्यू आ गए हैं। टी से मुझे एक ऐसा शब्द चाहिए जिसका मतलब भी वही है जो विक्ट्री का और विन का है। विक्ट्री करने वाले को विक्टोरियस यानी विजेता कहा जाता है, विन करने वाले को विनर कहा जाता है। और टी से भी दो शब्द बनेंगे, वो आप बनाइए और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, मजा आ जाएगा। चलिए मैं आगे बढ़ता हूं। Iraq scored a last minute goal to draw the game. क्या हुआ? हमारी टीम विक्ट्री यानी जीत के बहुत नजदीक थी, विजयी होने ही वाली थी कि भैया इराक ने लास्ट मिनट पे गोल दाग दिया, मैच ही ड्रॉ हो गया, क्या करेंगे बताइए। तो यहां पे आता है विद इन एन एस ऑफ, यानी कि बहुत नजदीक होना, बहुत करीब होना। वियर द ट्राउजर्स, दोस्तों पतलून पहनना यानी डोमिनेंट, हाँ डोमिनेंट होना, बहुत ही ज्यादा डोमिनेंट, मतलब जनरल वे में ये एक नॉन एंडिंग लड़ाई है आमतौर पे हस्बैंड और वाइफ की, कि भैया पतलून कौन पहनता है, यानी डोमिनेंट कौन है, पावरफुल कौन है। हेजेमनी एक वर्ड हमने कुछ टाइम पहले पढ़ा था, यानी कौन पावर रखता है, किसकी घर में चलती है। जनरली उसके एग्जाम्पल्स भी वैसे ही दिए जाते हैं। It is Leena who wears the trousers and her husband simply obeys her.
बहुत सारे घरों में ऐसा होता है दोस्तों कि जो बीवी है वो हुक्म चलाती है और पति को मानना पड़ता है। यानी हम ये कहना चाह रहे हैं इट इज लीना, वह लीना ही है जो वियर्स अ ट्राउजर, जो डोमिनेंट है, जो प्रभुत्व रखती है, स्वामित्व रखती है, हुक्म चलाती है, और उसका जो हस्बैंड है वो सिंपली उसको ओबे करता है, यानी कि आज्ञा का पालन करता है। ओबे यानी आज्ञा का पालन करना। अठारह नंबर दोस्तों, वी आवर्स यानी एट डॉन। तो यहां पे एक वर्ड होता है दोस्तों D A W N. Dawn का मतलब हिंदी में होता है भोर। भोर का मतलब होता है सुबह होने वाली है उससे पहले, यानी शुरुआत के समय, स्टार्टिंग के समय, बिगनिंग किसी चीज की। एट द डॉन का मतलब होता है भोर के समय। आपको इस डॉन जो सांझ होती है वो भी डी से शुरू होता है, चार लेटर का शब्द है, और आपको लिखना है कहां पे, कमेंट बॉक्स के अंदर। डॉन का उल्टा डी से क्या होगा, जिसे हम सांझ कहते हैं। भाई सुबह होने से पहले भोर, शाम होने के बाद रात्रि से पहले वाली, जिसे हम कहते हैं डी से। आपको बताना है, मुझे नहीं। यहां पे चार लेटर का है और कमेंट बॉक्स में जरूर आपका इंतजार रहेगा, मजा आ जाएगा। तो वी आवर्स का मतलब है शुरुआती आवर्स, दिन की शुरुआत जिस समय हो रही है। The old couple was murder in the wee hours of the day. दिन की शुरुआत हो रही थी, यानी सुबह सुबह, अल सुबह, जिसको हिंदी में कई बार आपने सुना होगा अल सुबह, यानी एकदम सुबह सुबह क्या हुआ, प्रातःकालीन ऐसा हुआ कि जो कपल है उसका मर्डर हुआ। पैसिव, यहां आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं, वॉज प्लस वी थ्री, यानी कि वॉज मर्डर्ड, उनका मर्डर हुआ, उन्होंने मर्डर नहीं किया। ये छोटी छोटी बातें दोस्तों, बस ध्यान रखनी चाहिए हमें। अगर पैसिव चैप्टर अभी तक नहीं पढ़ा है बॉस, पहले चैप्टर पढ़ के आओ। मैंने बहुत अच्छे से प्रयास किया है कि आपको पढ़ा पाऊं दोस्तों, थोड़ा प्रयास अगर आप करेंगे मजा आ जाएगा उस चैप्टर में, ये कह सकता हूं। उन्नीस नंबर है दोस्तों, with a high hand, oppressively यानी कि दबाते हुए, किसी को सप्रेस करते हुए, हाई हैंड से डोमिनेंस करते हुए। He was a king and who ruled his subjects with a high hand. एक सब्जेक्ट होता है विषय, यानी कि मेरे टेंथ क्लास में इतने विषय थे। एक सब्जेक्ट होता है आपका सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट वाला, और यहां जो सब्जेक्ट है उसका उन दोनों से कोई लेना देना नहीं है। सब्जेक्ट यानी टॉपिक की बात नहीं कर रहे, सब्जेक्ट यानी विषय की बात नहीं कर रहे, और सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट यानी कर्ता की भी बात नहीं कर रहे।
यहां जो सब्जेक्ट है ना उसका मीनिंग है दोस्तों प्रजा। ये कुछ नए वर्ड्स अगर मिल रहे हैं, मेरा अनुरोध है आप कॉपी में जरूर लिखते चले जाएं। प्रजा, राजा का सब्जेक्ट उसकी प्रजा होगी। हम ये कहना चाहेंगे with high hands, oppressively, he was a king, वह एक राजा था, who ruled subject with a high hand, जो हमेशा अपनी प्रजा को दबा के रखता था, ऑप्रेसिवली करता था, डोमिनेंस करता था उनके ऊपर, राजा का अधिकार वापस वो यूज लेता था, ऐसा ये कहना चाह रहा है। तो दोस्तों यहां समाप्त होते हैं आज के सारे idioms, और अगले वीडियो में तो idioms ही सारे समाप्त कर लेंगे हम, और उसके अगले वीडियो में हम शुरू कर देंगे हमारी क्या, बिल्कुल सही सोचा आपने, एक्सरसाइजेस। तो लगातार चल रहे हैं, चलते चले जा रहे हैं, जल्दबाजी नहीं करते हैं, चीजों को बहुत आराम समझते हैं, घास नहीं काटेंगे आपके शब्दों में। बस इसी तरीके से आप हमारे साथ बने रहिए। आपका प्यारा चैनल है दोस्तों Digital Tyari. धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.